आज इस वीडियो में हम गैफी, सनी और मैनी को एक मज़ेदार कहानी पर चर्चा करते हुए देखेंगे बच्चों, तुम्हारा होमवक हो गया क्या? पापा, हमें ये कहानी होमवक में पढ़ने के लिए मिली है पर सनी और मैं ये कहानी नहीं पढ़ पा रहे है मैडम ने हमें इस कहानी से जुड़े कुछ प्रश्णों को हल करने के लिए भी कहा है अरे बच्चों, ऐसे दुखी नहीं होते चलो, पहले मैं तुम्हें ये कहानी पढ़कर सुनाता हूँ फिर तुम दोनों ये कहानी खुद से पढ़ना, ठीक है? हाँ, ठीक है पापा एक तालाब में एक कच्वा रहता था, उसका नाम ननकु था ननकु की आदत थी खूब बाते करना उसके दोस्त थे दो बगूले एक बार खूब गर्मी पड़ी और तालाब का पानी सूखने लगा तीनों दोस्त परिशान हो गए अरे, अब तो तीनों दोस्त प्यासे रह जाएंगे हाँ, सनी, मुझे भी यही लगता है पापा, आगे क्या होगा? चलो, कहानी में पढ़कर पता लगाते है एक बगूला बोला, अब हम क्या करें? दूसरे बगूले ने कहा, वहाँ दूर एक तालाब है हम वही चलेंगे ननकू बोला, लेकिन मैं कैसे जाऊंगा? बगूलो ने कहा, घबराव मत लमकू हम तुम्हें ले जाएंगे तुम इस डंडी को अपने मुझे पकड़ लो बस तुम बाते मत करना ननकू ने उनकी बात मान ली और वे तीनों उड़ चले जब लोगों ने देखा तो सभी हसने लगे कि कैसे एक कच्छवा उड़े चला जा रहा है लोगों को हसता देख, ननकू को समझ आ गया कि वे सभी उसका मजाक उड़ा रहे है ननकू को बहुत घुसा आया उसने कुछ बोलने के लिए मुझ खोला ही था कि उसके मूँ से डंडी छूड गई बच्छो बताओ फिर क्या हुआ होगा मुझे तो लगता है ये मीचे गिर गया होगा नहीं मुझे लगता है उसके दोस्तों ने उसे बचा लिया होगा बच्छो कहानी में आगे पढ़कर इसका भी पता लगाते है कच्छो ने जैसे ही बोलने के लिए मूँ खोला वह नीचे गिर गया हाँ इसलिए हमें जादा नहीं बोलना चाहिए बिल्कुश सही कहा सनी दोस्तों हमें कुछ प्रश्णों के उत्तर भी लिखने है क्या आप हमारी मदद करेंगे स्क्रीन पर दिये गए प्रश्णों के उत्तर सोचें आपको ये कहानी कैसी लगी कहानी में कच्छो का नाम क्या था कच्छो की क्या आदत थी कच्छो को घुश्णा क्यूं आया और उनके उत्तर अपने परिवार और दोस्तों के साथ ये कहाने सुना कर साजा करें बच्चो इस वीडियो में हमने एक मज़ेदार कहानी पर चर्चा की